आज का फर्मूला इंट सबसे पहले रिक्वेस्ट चहां भी आपको लगे कि आपको यह फर्मूला समझने में दिक्कत हो रहे हैं सो वहाँ पे आप इस वीडियो को पाउस कर लें सो उससे आपको यह वीडियो आप कई बार देखने के रिकॉर्मेंट नहीं होगे और आप एक ही शॉट में इंट फर्मूला समझ जाएंगे जैसे आप देख रहे हैं मैंने नंबर उसके अगेंस में इंटेगर और फिर फर्मूला इटेल्स मेंशन किये है सबसे बेसिक इंट फर्मूले की रिकॉर्मेंट क्यों होती है int formula की requirement आपको तब होते हैं जब आपको किसी number को जो की digit में mention हो उसको nearest whole number में change करने होगे सो वहाँ पे आपको int की formula की requirement होगी बहुत basic formula है बद आपको excel में सारे formula स्टिकने चाहिए ऐसे मेरे मानने हैं उसके बाद आप अपने हिसाब से excel को proper useful तरीके से use कर सकते जैसे आप देख रहें 1.5 को मैंने 1, 2.8 को 2, 3.9 को 3, 4.6 को 4, 10.8 को minus 11, minus 9.2 को minus 10 और 6.8 को 6 में change किये use of formula, this formula helps to rounds a number to a nearest whole number जैसे मैंने mention किये कोई भी double digit, triple digit में भी आपके पास कोई number है and आप उसको nearest whole number में change करने चाते, so वहाँ पे आपको int formula की requirement होगी formula meaning बहुत simple round a number to a nearest whole number, इसके अलावाए int को, int के और other requirement नहीं है but compound formula में अगर आपको date mention करना है या बहुत date mention करना है वहाँ पे आप इसको nearest whole number में change कर सकते is any formatting required, no, यह formula Excel के सारे version में use होते हैं और आपको कोई formatting change करने के requirement नहीं है complete details, video के description box में भी available है, so आप वहाँ से check कर सकते हो thank you so much, have a great day, have a great Excel future